यहां पे मैंने 10 पी स्टिकिन के लेकर उसमें मैंने 1 टेबिल स्पून लेसन अदर का पेस्ट डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूं नमक हस्पेजाय का 1 टी स्पून नाल मिर्चे 1 टी स्पून काली मिर्चो का पाउडर 1 टेबिल स्पून सिर्का और 1.5 टेबिल स्पून रेड चिली सॉस और अब मैं इन सब को अच्छे से मिक्स करके मेरिनेट होने के लिए रख दूँगी तकरीबन एक घंटे के लिए आप चाहें तो दो घंटे या फिर ओवरनाइट भी रख सकते हैं चिकन मेरिनेट हो जुका है और यहां पर मैंने एक बॉल में लिया हुआ है डेट कप मैदा और अब मैं इसमें एक चिकन का पीस लेकर उसको अच्छे से कोट कर दूँगी यह देखें जैसे मैं इस वीडियो में कर रही हूँ आपने भी बिल्कुल ऐसे ही करना है और यहां पर मैं आपको एक और पीस भी कोट करके दिखा रही हूँ सारे पीस भी कोट करने के बाद यहां पर मैंने लिया हुआ है एक बॉल में ठंडा पानी पानी को मैंने फ्रीजर में रख दिया था आदे घंडे के लिए और अब मैं इसमें चिकन को डिप करूँगी डिप करने के बाद मैं इस पीस को वापिस मेदे में डालके कोट करूँगी अच्छे से यहां पर मैं बस दो ही कोट कर रही हूँ आप चाहें तो तीन या चार कर सकते हैं यहां पर मैंने यह सारे पीस कोट करके रेडी कर दिये हैं तो अब मैं इनको फ्राय करूँगी फ्राय करते वक्त आप तेल थोड़ा ज्यादा यूज कीजिएगा वर्ना फिर इसकी कोटिंगा कोई फायदा नहीं होगा और तेल आपने इतना लेना है कि एक पीस जो है वो उसमें पूरा डूप जाए और एक टाइम पे एक पीस डालें उसके बाद उसको थोड़ी देर फ्राय करें और जब थोड़ी देर फ्राय कर लें तो उसके बाद दूसरा पीस डालीगा और अब यहां पे देखें मैं इनको भी ऐसे ही फ्राइ कर रही हूँ और इसमें चमचा चलाने की जरुवत बिल्कुल भी नहीं है पांच-दस मिनट बाद आप चेक कर सकते हैं अगर चिकिन अच्छे से गल जाए और उत कोटिंग का कलर जो है वो ब्राउन हो जाए तो फिर आप उसको निकाल सकते हैं तेल कोशिश किजेगा कि ज्यादा गरम ना हो और इसको मीडियूम फ्लेम पे फ्राइ करना है लो टू मीडियूम फ्लेम पे और जब आप सेकेंड बीच फ्राइ करने लगे और यहां पर मैं second batch fry कर रही हूँ इनको भी देखें मैं पहले थोड़ी देर एक पीस को रख रही हूँ और इसको मैं थोड़ा सा निकाल के आपको दिखा देती हूँ कि इसमें कितने अच्छी सी layers आ गई है और अब मैं इसको थोड़ा सा साइट में करके दूसरा पीस लिए से फ्राय करूंगी और यह देखें हो गया है तो आप बस मैं इसको डिश आउट कर रही हूँ अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दें और अगर आप मेंदी में इंट्रेस्टर है तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें